मामला नगर डिगम शेत्र के कनाडिया का है जहाँ पर गरीब पीडित महिला कलापाई के आश्याने को दबंगो की इशारों पर तोड़ दिया गया था आपको बता दे कि वहाँ दबंगो की इतनी दहशत है कि रात के समय घर से बहाँ निकलने से भी लोग दर रहे हैं साथ ही दबंगो द्वारा देशत भरी धमकी मिलने के कारण पीडित महिला का परिवार देशत में आ गया है कल भी पीडित महिला अपने परिवार सहीत रीगल चौरा है पर घर्णा प्रदर्शन पर बैठी थी जानकारी मिलने पर पूर्मंत्री दिलिव राजपल पीडित परिवार से मिलने पहुँचे दूसरे दिन में महिला कलाबाई अपने पती बेटे सही छोटे छोटे बच्चों के साथ धर्णा प्रदर्शन पर भूकी प्यासी बैठी रही कलसूशना मिलने पर विनोध यादव अंबेड कर भीम आर्मी के पदाधिकारी एवं समाज के अध्यक्ष नरेंदर बागरी भी महिला के साथ धर्णा प्रदर्शन पर चार घंटे तक बैठे रहे इसी दोरान कनाडिया SDM शाश्वत शर्मा पीडित परिवार से मिलने पहुचे पीडित महिला की समस्या जानने के बाद सुबा कलेक्टर कार्याले दस्तावेज लेकर बुलवाया है ग्रामिन भारत टीवी के लिए इन दौर से आदित्य शर्मा की रिपोर्ट खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिन भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें